Hello friends, welcome to my channel Veda of ayu. आज हम थोड़ा डिफरेंट टॉपिक डिस्कस करेंगे। मैंने पहले अपने वीडियो में बीएमएस इंटर्नशिप रजिस्ट्रेशन कैसे करते हैं वो बताया है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि फ़ाइनल रजिस्ट्रेशन कैसे करते हैं बीएमएस का। तो आपको पहले डालना है BAMS FINAL REGISTRATION, उसे आप सर्च करेंगे गूगल पर। देन आपके पास एक साइट खुलकर आएगी, उसमें आपको board of ayurvedic and unani tibbi System of medicine UP वाला सिलेक्ट करना है। देन जब आपका ये ओपन हो जाएगा तो आपके पास ऐसी कोई साइट खुलकर आएगी, उसमें आपको एक ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन फॉर डॉक्टर्स के लिए दिखेगा। उसमें पहला वाला जो है परमानेंट रजिस्ट्रेशन, उसके व्यू पर क्लिक कीजिए, देन ओके पर क्लिक कीजिए। देन आपके पास ये तीन स्टेप आएंगे, आपको एक एक कर कर ये स्टेप करने हैं जो कि 24 घंटे के अंतर पर होते हैं। तो जो पहला स्टेप है उसमें क्या होगा, आप अपना ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करेंगे। इसमें जो आपको डॉक्यूमेंट्स चाहिए होते हैं वो आपको स्कैन कॉपी नहीं लगेगी, वो आप अपने फ़ोन से ही फ़ोटो खींच सकते हैं। इसमें जो है आपका हाई स्कूल और इंटरमीडिएट की सर्टिफिकेट एंड मार्कशीट लगेगी। देन बीएमएस की मार्कशीट लगेगी, अगर आप बीयूएमएस है तो उसकी लगेगी। देन आपकी प्रोविजनल डिग्री लगती है जो कि यूनिवर्सिटी से मिलेगी। देन प्रोविजनल इंटर्नशिप सर्टिफिकेट है जो कि आपको Dhanvantari Bhawan से जो मिला था वो लगेगा। इंटर्नशिप सर्टिफिकेट जो है जो मेडिकल कॉलेज से इशू हुआ है वो लगेगा। देन इंटर्नशिप सर्टिफिकेट जो है आपका हॉस्पिटल से मिला है वो लगेगा। देन एफिडेविट लगेगा आपका जो कि आपका फाइनल रजिस्ट्रेशन के साथ अटैच होगा। देन अगर आप बीयूएमएस है तो उर्दू सर्टिफिकेट लगेगा। देन आपका आधार कार्ड लगेगा। देन आपका फ़ोटोग्राफ लगेगा जो कि ट्वेंटी के बी से कम का होना चाहिए। देन सिग्नेचर आपका टेन के बी से कम का होना चाहिए, वो आप अपना रिसाइज करिएगा। देन इसमें आपके जो प्रोसेस होगा फॉर्म फिलिंग का वो स्टेप बाय स्टेप हम यहाँ पर आपको बताएंगे। तो जो आपका इसमें पहला स्टेप है उसमें आपको क्या करना है, आपको रजिस्ट्रेशन करना है। उसमें अपना जो भी एप्लीकेशन नंबर है, एप्लीकेशन आईडी आपको मिलेगा सक्सेसफुल रजिस्ट्रेशन करने के बाद। देन जो सेकंड स्टेप है उसमें आपका फ़ी पेमेंट होगा, ये आपका ट्वेंटी फोर आवर्स के बाद होता है। इसमें एप्लीकेशन आईडी आपको एंटर करनी होगी जो कि ट्वेल्व डिजिट की होगी। देन आपको इसमें डेट ऑफ बर्थ भरनी है अपना एज अ पासवर्ड। देन आपको इसमें पेमेंट करना है। जो थर्ड स्टेप होगा वो ट्वेंटी फोर आवर्स के बाद होगा, जब आप अपना फ़ी पेमेंट कर देंगे। उसमें आपका यूज़र नेम होगा और पासवर्ड होगा, मतलब कि आपको एप्लीकेशन आईडी मतलब ये नंबर भर सकते हैं। अगर आईडी से ना हो तो एप्लीकेशन नंबर भर के आप अपना लॉगिन करिएगा। तो अब हम इसमें अपना स्टेप वन प्रोसीड करेंगे।
ये हमारा स्टेप वन प्रोसीड हो चुका है। इसमें आपको अपना क्या करना है, पहले में आपको अपना नेम भरना है, इसमें कोई भी स्पेशल वर्ड यूज़ नहीं होगा। Then father name, then उनसे रिलेशन फादर का है, जेंडर अपना भरिएगा, मेल है या फीमेल है। Then date of birth, date, then month, then year, then mobile number, then email ID और फ़ी क्या है आपकी थ्री फाइव टू फाइव है। Then आप अपना सेकंड रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं इसमें ट्वेंटी फोर आवर्स के बाद जब आपका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन हो जाए। Then जो सेकंड आपका स्टेप है वो फ़ी पेमेंट का स्टेप है। इसमें आपको एप्लीकेशन आईडी चाहिए होगी और date of birth as a password चाहिए होगा। Then ये आप प्रोसीड करेंगे। Then आपके पास ऐसा कुछ साइट खुल कर आएगी। इसमें आपको गवर्नमेंट डिपार्टमेंट जो है उसको सिलेक्ट करना है। Then आपका क्या आएगा, सेकंड जो आएगा उसमें आपको अपना स्टेट इसमें सिलेक्ट करना है। जैसे कि मैं आपको यूपी का करके दिखा रही हूँ, तो इसमें उत्तर प्रदेश आपको सिलेक्ट करना है। Then जब आप ये कर देंगे तो आपके पास यूपी के सब आ जाएंगे। इसमें आपको Board of ayurvedic and unani tibbi System of medicine करना है सिलेक्ट। Then आपको इसमें पेमेंट कैटेगरी में क्या सिलेक्ट करना है, then आपको एप्लीकेशन फ़ी इसमें सिलेक्ट करना है। Then आपके पास एक एप्लीकेशन आईडी होगी जो कि ट्वेल्व डिजिट की होगी, वो आपको एंटर करना है, ठीक है। Then आपको इसमें क्या करना है, जब आप अपना एप्लीकेशन आईडी इसमें एंट्री कर देते हैं, then इसमें आपको फेच पेमेंट डिटेल आपको अपना क्लिक करना है। उसके बाद आप अपनी डिटेल्स भरिएगा और अपना ऑनलाइन पेमेंट कर दीजिएगा। Then आप इसमें अपना थर्ड स्टेप आप जैसे करेंगे तो फाइनल रजिस्ट्रेशन होगा। इसके बाद आपका कोई भी इसमें एडिट नहीं होगा, जो भी आप इसमें एंट्री कर देंगे उसके बाद आपका उसमें कोई भी करेक्शन नहीं होगा, तो इसे ठीक से करिएगा। ये मैंने आपको बता ही दिया था कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट इसमें लगेंगे। इसमें जो है आप, आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर भर सकते हैं, या तो ट्वेल्व डिजिट का चलेगा या फिर आपका एप्लीकेशन नंबर चलेगा। जैसा कि इसमें मैंने दिखा रखा है कि सेवन डिजिट का इसमें लगेगा। पासवर्ड आपका बैंक रेफरेंस नंबर होगा, आप अपना कैप्चा भर के इसमें लॉगिन कर सकते हैं। ओके, then uh, मैंने एक्चुअली ये भर चुकी हूँ मैं, तो आपको इसका सैंपल दिखा देती हूँ कि इसका सैंपल कैसा होगा। जब ये आप अपना लॉगिन कर देंगे, application ID, bank reference number और इसमें अपना कैप्चा जब आप डाल देंगे तो इसमें आपका एक मैं सैंपल आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए आपका एक सैंपल है जो कि मैं इसमें दिखा रही हूँ आपको।
ये आपका एक ऐसे खुल कर आएगा, इसमें आपको अपना एड्रेस डालना है, स्टेट डालना है, डिस्ट्रिक्ट डालना है, जो भी आपका एड्रेस है। देन एड्रेस प्रूफ में आधार कार्ड, वोटर आईडी कुछ भी लग सकती है जो भी आपके पास है। देन आधार कार्ड डिटेल्स लगेगी इसमें, आधार कार्ड का नंबर और आप अपना यहाँ पे अटैच करेंगे फ़ाइल। देन इसमें आपके हाई स्कूल में स्कूल क्या है, एडमिशन कब हुआ था, पास कब हुए थे, बोर्ड क्या है, रोल नंबर क्या है, एनरोलमेंट नंबर क्या है। एक्चुअली जो एनरोलमेंट नंबर होता है वो सर्टिफिकेट के सबसे टॉप मोस्ट पे लिखा रहता है, ये वो सीरियल नंबर के बाद लिखा रहता है। ओके, देन अपनी मार्कशीट और सर्टिफिकेट को इसमें अटैच करेंगे। देन इंटरमीडिएट जो है इसमें अपना स्कूल, अपना बोर्ड, अपना admission year, passing year, then roll number, then enrolment number आपको एंटर करना है। देन मार्कशीट को अटैच करिए, देन सर्टिफिकेट को अटैच करिए। ओके, देन बीएमएस की डिटेल्स आप भरिए। इसमें डिस्ट्रिक्ट क्या है आपकी, स्टेट जैसे यूपी का बता रही हूँ मैं। देन इसमें आप अपना यूनिवर्सिटी भरिएगा किससे आपकी एफिलिएटेड है। देन अपना कॉलेज, एडमिशन कब हुआ था, पास कब हुए थे, फाइनल ईयर रोल नंबर क्या है आपका, एनरोलमेंट नंबर क्या है जो एम से स्टार्ट होता है। मैं यहाँ पर क्या क्या फाइल अटैच होती है वो बताऊंगी। फर्स्ट ईयर की marksheet, second year, third year, fourth year और जो फाइनल ईयर की मार्कशीट है उसमें आपको फोर्थ ईयर की ही लगानी है। अगर आपके सप्ली है, जैसे सेकेंड ईयर में सप्ली आ गई है, तो आप उसमें सप्ली और अपने जो भी दो मार्कशीट हैं उसकी एक पीडीएफ बनाएंगे और इसमें अटैच कर देंगे। ओके, देन इसमें प्रोविजनल इंटर्नशिप सर्टिफिकेट जो है वो कौन सा होता है, जो Dhanvantari Bhawan का से आपको मिला था प्रोविजनल इंटर्नशिप, वो इसमें लगेगा। देन कॉलेज इंटर्नशिप सर्टिफिकेट में क्या होगा, जो आपका कॉलेज से मिला है वो इसमें लगेगा। देन प्रोविजनल डिग्री जो होगी वो यूनिवर्सिटी से जो आपको मिली है फाइनल वो इसमें लगेगी, पेमेंट रिसिप्ट लगेगी। और हॉस्पिटल, गवर्नमेंट हॉस्पिटल से जो आपको सर्टिफिकेट मिला था वो हॉस्पिटल इंटर्नशिप सर्टिफिकेट में लगेगा। प्रोविजनल डिग्री जैसे आपने 2024 में की है तो वो लिखिएगा यहाँ पर। ओके, उसके बाद आप अपना सेव कर दीजिएगा।
Thanks for watching. Please share and subscribe my channel. Thank you.